हेलो और नमस्ते यूट्यूब स्वागत आप सभी का एक नई वीडियो में कि आप सब को भी फैट लॉस करना है इसे मैंने पहले ही 50 kg कम किया ता और मैं दुबारा एक जर्नी पे हूँ फैट लॉस की तो ये वीडियो आपके लिए जरूर इसको एंड तक देखना तो जीरो सब्सक्राइब करना है तो ये जरूर नहीं पतानी मेरी हालत कैसी है जो यह पुराने देखते आने विसले एक साल से मेडिकल इसू इतने सारे है कि एक दिन भी धंग से बैठानी जाता पर वो कौन संजा है लोगो लेगा मैं सिंपती ले रहा हूं इसले मैं थोड़ा बोलन पारी ना प्रोटीन पच पारा ना चिकन पच पारा बहुत दिक्कत आरी है पर कोई नहीं प्रोसेश चलता रहे गा जिनको उल्टा बोलना वो बोलेंगे उससे मोटेवेशन ही मिलती है कोई नहीं क्यूंकि इसब मुझे अपनी इंटरनल हेल्थ देखनी है टाइम चाहे 200 मेंटेरेंस कैलरी कितनी है आप एक डाइट प्लान बनाई नहीं पाऊ गया अगर आप यह सोचते हो ना कि मेरा डाइट प्लान देख लोगे है जो और भी क्रीटर जो आपको डाइट प्लान बताते है उनका सेम फॉलो करके आप भी अपना फैट लॉस कर लोगे तो यह सब बहुत ही बात है गूगल पर जाओ के बहुत बार पहले बता चुका हो मेंटेनेंस कैलरी आएगी वहां जाके अपना पूरा हाइट वेट अपने अक्टिविटी लेवल बताओगे एक आसपास कैलरी आजाएगी एक हफते वह खाके देखना अगर आपका वेट वह खाके से लोग निगलेट करते हैं वेट ट्रेनिंग को अपनी बनाओ कार्डियो सिर्फ और सिर्फ अपनी कार्डियो वेस्कुल हेल्थ के लिए करो और एक एक्स्रा पुश मिल सके फैट लॉस में सिर्क उसके लिए करो पूरे दिन भागते नहीं रहना स्किल नटक जाएगी बाद चल रहा है वो क्या करें अब वो 220-240 ग्राम तो नहीं खाएंगे प्रोटीन अपना लीन बॉडी मास निकालो गूगल पे जाके आपको एक आइडिया मिल जाएगा और आप उससे 1.5 से 2 पॉइंट मुल्टिप्लाय कर लेना और उसके उतने हिसाब से ग्राम का खाना से माल मैं आगे वीडियो बनाऊंगा डेली जिसमें आपको पूरी जर्नी दीखेगी लॉंग वीडियो में भी इसमें सारा बताऊंगा दूसरी बात इस मित से दूर रहना के काब्स और फैट्स आपको मोटा करेंगे बहुत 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 जादा जरूरी है उससे मोटे नहीं हो होंगे बस calories आपको पता होनी चाहिए और well-balanced diet होनी चाहिए और healthy fats भी आपके बहुत अच्छे दोस्ते हैं जिसे घी हो गया, olive oil हो गया, paneer हो गया, जिते भी आपको healthy fat मिल सकते हैं, nuts हो गया, जरूर अपनी diet में आट करो और एक बात मैं बोलना चाहूंगा, अब रही बात यह protein की, कि भाया आप पत्ले होने वाले हैं, calories कम करनी पड़ती है, protein intake पूरा नहीं हो रहा, तो इसके लिए भी आपके भाई के पास एक solution है, आप सबके अफतार का iso-rich whey protein, यह मैं खुद खाता आ रहा हो इतने टाइम से, पिछले साली मैंने खाया था, जो मैं खुद खात कर नहीं आएगी, आपको अगर fat loss भी करना है, ठीक है, simple सी बात है, budget friendly भी है, और यह ना freshest whey protein है, इंडिया का 24 गंटे के अंदर इसकी पूरी processing हो जाती है, और यह package हो जाता है, और कोई इसमें गंदे substance नहीं है, heart metals नहीं है, जो यह दावा करते हैं, आपको वही मिलेगा, purity की पूरी guarantee है, कोई amino spiking नहीं है, इसके अंदर, और इंडिया का best protein है, तो इसकी site पे जाना, अफ्तार की मेरा coupon code लगा देना, HC30, इससे आप सब भाईों के एक्स्टा डिसकाउंट मिल जाएगा, अब रही बात, बाकी supplements के बारे में आपको बताता हो, क्योंकि यह question ऐसा है, fat fat loss करते हो, कोई बंदा, fat loss करना, start भी नहीं करता है, एक दिन पर उसके जुबान पर यह होता है, supplements कौन से लो, whey protein मैंने आपको बता दिया, अगर आपकी diet में प्रोटीन पूरा नहीं हो पा रहा है, तो अफ्तार का whey protein लेना, पूरा भरोसा आपके भाई का, भरोसा करते हो जरूर लेना, बंदास, कोई दिक्कत नहीं आएगी, दूसरा, creatine हाँ, आप creatine ले सकते हो, fat loss में, strength बढ़ाएगा, muscle mass बढ़ाएगा, ATP levels बढ़ाता है, muscle में, और आपको बहुत जादा help करेगा, creatine तो आप आपर आप से ले सकते हो, दूसरा हमारे पास आता है, vitamin D और calcium, तो अपर आपास है, multivitamin, multivitamin भी बहुत जरूरी है, micronutrients, minerals, vitamins बहुत जरूरी है, आपकी body के लिए, तो वह भी आप जरूर आपकी बाड़ी के लिए, तो वह भी आप जरूर आपकी बाड़ी कर सकते हो, और आपकी डाइट में इस सब है, तो कोई दिक्कन नहीं है, बाकी आ जरा सकते हैं, आपको सारे levels पर चल जाए, zinc के, magnesium के, iron के, और जिससे भी आपको supplement करना है, किसी डॉक्टर से पूच के, किसी अच्छी company का, यह नहीं मैं सज़ेस्ट करूँगा, अच्छे खुद रिसर्च करना, जो आपको सूट करें, क्योंकि हेल्थ का मामला है, हेल्थ से कि सबसे दूर रहना, हेल्थ एक बहुत जरूरी चीज है, मैं खुच 4-5 साल से इससे बहुत परिशान हूँ, मेरे बैड लाइफस्टाल की वैसे लो मैंने पिसे 10 साल से कर रहा है, डेली भाहर का खाना, डॉक्टरों ने वर्निंग दे ती फिर भाहर का खाता आ रहा हूँ अब इतनी सारी बिमारियां हो चुकी है, IBS है, Alcers है, High Uric Acid है, Inflammation है, Direction बिल्कुल जीरो हो चुका है, रोटी पचाने में भी दिक्कत आती है, तो इसले मैं आपको इसाब बोलोगा, lifestyle बहुत जरूरी है, slow लेके जाओ प्रोसेस को, इतना slow हो सके, weight training पे ध्यान दो, diet पे ठीक है, और जो इना 0-0 देखे रहे हो, उने 15-20 दिन से काफी उलजा हो है, अगर में kitchen बन रहा है, तो सारा मैसा पो रहा है, एक बार यह बंजा है, आपका भाई सारी वीडियो लाएगा, फिर long format में भी आपको बताया करेगा, जो जो मैं go through कर रहा हो, ताकि मेरे through आप सब की भी help हो, तो next video में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना प्यार बनाया रखना, अपने पापा अम्मी का ध्यान दो, अपने सपनों के लिए लड़ते रहो,